रात नौ बजे के बाद कुछ सेकंड के लिए मातारानी देती हैं साक्षा दर्शन मंदर के निर्मान की कहानी भी एक दमवल में देश भर में महालक्षमी के कई ऐसे चमतकारी और रहस्य मंदर स्थित हैं जनके रहस्यों के आगे वग्यानिकों ने भी घुटने टेक दिये हैं इसी तरहा आज हम आपको माक एक ऐसे धाम के दर्शन करवाएंगे जो मुंबई के लोगों के बीच काफी प्रसद है अरब सागर के किनारे भूला भाई देशाई मार्ग परस्थत ये मंदर लाखों लोगों की आस्था का प्रमुख केंद्र है क्योंकि इस मंदर में जो चमतकार होते हैं वो बहुत अथबुध है बतादे कि मुंबई में इस्थत अस मंदर में तीन बहुत सुन्दर मूर्तियां हैं गर्ब ग्रह में महालक्ष्मी, महाकाली, एवं महासरस्वती, तीनों देवी की प्रतिमाए एक साथ वद्धिमान हैं। आप उनके दर्शन कर लीजे। चलिए। अब आपको बताते हैं मंदर के निर्मान की रोचक कहानी। अंग्रेजों ने जब महालक्ष्मी क्षेत्र को वरली क्षेत्र से जोडने के लिए ब्रीच केंडी मार्ग को बनाने की योजना बनाई, तब समुंदर की तूफानी लहरों के बीच उनकी पूरी योजना खटाई में पड़ती जा रही थी। सेकडो मजदूर इस दवार के निर्मान कार्रे में लगे हुए थे, मगर हर दिन कोई ना कोई बाधा आ जाती थी। उस समय देवी लक्ष्मी एक ठेके दायर रामजी शिवाजी की सपने में आई। महालक्ष्मी का छोटा सा मंदर बनवा दिया गया। बाद में 1831 में धागजी दादाजी नाम के एक व्यवसाई ने मंदर को बड़ा सुरोग दिया और परिसर का जीर्ण उधार करवाया। और फिर ये मंदर अपनी भविता के लिए फेमस हो गया। इसके अलावा मंदर की एक और खास बात है कि गर्बगरह में जो प्रतिमा है वो वास्तविक नहीं है। और जो वास्तविक प्रतिमा है उसे किसी भी भक्त को देखने की इजाज़त नहीं है क्योंकि वास्तविक प्रतिमा को आवरण से ढख दिया गया है। आश्यर्य की बात है कि यहां दिवार पर सिर्फ उनी का सिक्का चिपकता है जिसकी अर्चना से माँ प्रसन्न हो। अगर आप यहां जाते हैं और आपका सिक्का दिवार पर आसानी से चिपक जाता है तो समझना कि आपका आना सपना है।